वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल jaiswal coaching center पर। बात करेंगे पर्यावरण EVS के क्लास नंबर 9 में हम बात करेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे और चैप्टर आपका चल रहा है खेती से संबंधित, नदियों से संबंधित आपके महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कल की क्लास के लिए से आपका कंटिन्यू क्लास कर रहे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। साथ ही साथ जो आपके परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट है उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ, साथ ही साथ दोस्तों इस क्लास में हम बात करेंगे कि किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं और अभी तक के एग्जाम पर कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए हम प्रश्न, ए, की शुरुआत करते हैं। मिट्टी, पेड़ पौधे से संबंधित पूरा आपका यह चैप्टर रहने वाला है। तो साथियों पहला प्रश्न सभी को पता होगा, झूम खेती कहाँ पर होती है? यह आपके टीटी एग्जाम पर पूछा गया प्रश्न है। केरल, बिहार, मेघालय, तमिलनाडु पर। नीचे कमेंट बॉक्स से अपना अपना आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो झूम खेती साथियों कहाँ पर होती है सभी को पता होगा। एक ही बात करेंगे, मेघालय की बात कर रहे हैं। झूम खेती पर्वतीय एवं पठारी क्षेत्रों पर की जाती है। यह अस्थायी कृषि पद्धति होती है तथा कृषि प्राय पूर्वोत्तर भारत में की जाती है, जिनमें मेघालय, नागालैंड प्रमुख राज्य हैं। झूम कृषि एक आदिम प्रकार की कृषि है जिसमें पहले वृक्षों तथा वनस्पतियों को काटकर उन्हें जला दिया जाता है और साफ की गई जो भूमि होती है पुराने के जो आपके होते हैं उनको कृषि की जाती है। यानी जो पुरानी भूमि होती है साफ की गई है उस पर जो है जुताई कर कृषि की जाती है और जैसे ही वहाँ के मृदा की उर्वरता समाप्त हो जाती तो उस स्थान को छोड़ दिया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों बात करेंगे राज्य क्षेत्र, स्थानांतरित कृषि और स्थानीय नाम के बारे में। देखिए उत्तर पूर्वी राज्य में किस प्रकार की कृषि होती है, खेती होती है, झूम या झूमिंग कृषि होती है। उत्तर पूर्वी में राज्य कौन कौन से होते हैं जहाँ पर झूम और झूमिंग कृषि होती है? नागालैंड, मिजोरम और आपका मेघालय हो गया। नोट करते जाएँगे। जी हाँ, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में कौन कौन सी होती है? देप्पा और डहिया या वेबर कृषि होती है। राजस्थान में बत्रा या वालरे कृषि की जाती है। आंध्र प्रदेश में पोडू या पेंडा की जाती है। मिजोरम में टिन कृषि की जाती है। मणिपुर में पामलू कृषि की जाती है और केरल के पश्चिमी घाट के पहाड़ी क्षेत्र में कुमारी कृषि की जाती है। अगर प्रश्न आ गया कि स्थानांतरित कृषि का जो नाम है, स्थानीय नाम जो बोला जाता है कुमारी, तो यह किस राज्य का है, प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये आपके साथियों केरल के पश्चिमी घाट के पहाड़ी क्षेत्र पर जो कृषि की जाती है वहाँ का स्थानीय नाम कृषि का कुमारी है। साथ ही साथ मणिपुर का पामलू और मिजोरम का टिन है।
अगले प्रश्न की बात करेंगे, हरी खाद से तात्पर्य है फसलों में कृषिनाशक डालना, लेगुमिनस पौधों की हरी फसल उगाना, मिट्टी में अपघटित कार्बनिक पदार्थ मिलाना या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट करेंगे जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। हरी खाद से तात्पर्य दोस्तों होता है लेगुमिनस पौधों की हरी फसल उगाना। आपका बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें। लेगुमिनस कुल के पौधे हरी खाद के मुख्य स्रोत होते हैं और इन पौधों की खड़ी फसल को काट कर खेत में जोतकर दबा दिया जाता है और जो खेतों की उर्वरकता को क्या करते हैं, प्राकृतिक रूप से बढ़ा देते हैं। अगला प्रश्न दिया गया, निम्नलिखित में से रबी की फसल, फसल से संबंधित आपका प्रश्न है। चावल, चना, मूंगफली, कपास। कल हमने आपको क्लास में डिटेल के साथ के फसल के बारे में बात किया था। रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद फसलें, नकदी फसलों के बारे में आपको विथ एग्जाम्पल के साथ बताया गया था। अगर आपने पिछला क्लास नहीं देखा तो जरूर जाइए प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, सारी क्लासेज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी, क्योंकि ये राष्ट्रहित में टीटी परिवार है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। तो रबी की फसल कौन सी है यहाँ पर बताना है, तो सभी को पता है चना हो गया, ठीक है, जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काटी जाती है, रबी की फसलें कहलाती हैं। जून जुलाई में जो बोई जाती हैं और अक्टूबर नवंबर में काटी जाती हैं, खरीफ की फसलें कहलाती हैं। जैसे चावल, मूंगफली, कपास, ये खरीफ की फसल है और चना यहाँ पे क्या हो जाएगा, रबी की फसल हो जाएगी। अब बात करते हैं साथियों अगले प्रश्न की, गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, आलू, ये सारे आपके रबी की फसलें कहलाती हैं और ये शीत ऋतु में बोई जाती हैं। अब बात करेंगे साथियों अगले प्रश्न की, कौन सी खरीफ की फसल नहीं है। नेगेटिव नकारात्मक प्रश्न भी पूछे जाते हैं, तो इनमें से खरीफ की फसल नहीं है। अभी हमने किसकी बात किया था, देखिए सभी को पता है, चावल की बात करें, गन्ना की बात करें, मक्का की बात करें, ये हमारी खरीफ की फसलें कहलाती हैं। लेकिन जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है वह गेहूं हो गया, गेहूं, जौ, चना, ये क्या कहलाती हैं, रबी की फसलें कहलाती हैं। तो आपका खरीफ की फसल जो है गेहूं नहीं होगा, बाकी चावल, गन्ना, मक्का ये सारे हो जाएंगे। गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, ये सारे आपके प्रमुख रबी की फसलें हैं, तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है। कौन सी बायोडीजल की फसल है? बायोडीजल से नाम का प्रश्न आपको पता होगा, प्रश्न पूछा जाता है। कपास, जेट्रोफा, गन्ना, आलू। देखिए बायोडीजल के बारे में भी हम बात करेंगे, इसको क्यों बोलते हैं, दो तीन लाइन में समझेंगे और इसका राइट आंसर जान लेते हैं साथियों। राइट आंसर होगा जेट्रोफा, अर्थात साथियों जेट्रोफा नहीं, यहाँ पे जेट्रोफा होगा, मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एका की जगह यहाँ पे फा होगा, जेट्रोफा होगा। जेट्रोफा एक बायोडीजल की फसल है। यह भारत, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, कैरिबियन जैसे ट्रॉपिकल क्षेत्रों में उत्पन्न होते हैं। यह एक बड़ा पादप जो झाड़ियों के रूप में कई शुष्क क्षेत्रों में उगता है। इस पादप में प्राप्त होने वाले बीजों से 25 से 30 प्रतिशत तक तेल निकाला जा सकता है और उस तेल से कार आदि चलाए जा सकते हैं, इसलिए इसे बायोडीजल पौधा कहा जाता है। और शेष जो अवशेष बचता है वो सारी चीज़ें आपको इन फिर से इंफ्रास्ट्रक्चर में यूज किया जाता है। कौन रासायनिक उर्वरक का उदाहरण नहीं है? यूरिया, पोटास, को, कोस्ट, फास्फेट। देखिए समझने वाली बात है, रासायनिक उर्वरक ये भी जैविक कंपोस्ट हो गया और रासायनिक उर्वरक, दो प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, दोनों की हम बात भी करेंगे। देखिए रासायनिक उर्वरक का उदाहरण नहीं है तो सभी को पता है फास्फेट जो है रासायनिक आपका उर्वरक का उदाहरण नहीं है, बाकी यूरिया, पोटास, कॉस्ट ये रासायनिक उदाहरण है। अर्थात कंपोस्ट खाद जैविक उर्वरक का उदाहरण है, क्योंकि इनमें से निर्माण पेड़ पौधे, मृत जीव जंतु, इनसे उत्सर्जित पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। यूरिया, पोटास, फास्फोरस रासायनिक उर्वरक के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न साथियों स्क्रीन पर है कि किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा हुआ है। काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है, सभी को पता है, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी। नीचे कमेंट करें, फीडबैक करेंगे। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी के साथ यहाँ पर क्लास कर रहे हैं। आपका फीडबैक, आपका कमेंट यहाँ पर सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। साथियों किस मृदा का निर्माण लावा द्वारा हुआ है? जब यहाँ पे लावा निकलता है, सभी को पता है ज्वालामुखी के द्वारा जो लावा निकलता है, लावा के द्वारा पृथ्वी जो मिट्टी का निर्माण होता है उसे ही साथियों काली मिट्टी कहा जाता है। अर्थात काली मृदा का निर्माण लावा द्वारा की होता है। अगला प्रश्न आइए जान लेते हैं, कोई भी पूरा डाउट क्लियर होगा क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, बलुई मिट्टी। देखिए भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर पूछा गया, यानी अधिकतम क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है, तो सभी को पता होगा हम किसकी बात कर रहे हैं, जलोढ़ मिट्टी की बात कर रहे हैं। भारत के सर्वाधिक क्षेत्रों पर जलोढ़ मिट्टी का विस्तार है। भारत के भूभाग के लगभग 40 से 45 भाग पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि जलोढ़ मिट्टी कितने प्रतिशत भाग पर भारत में पाई जाती है, तो 40 से 45 भाग पर पाई जाती है। और इस मिट्टी में क्या-क्या होता है? फास्फोरस, अम्ल, चूना, कार्बनिक, ये तत्वों की अधिकता पाई जाती है। इसमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है, ये भी आपको ध्यान देना है। और ये मिट्टी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है।
देखिए मिट्टी के बारे में बात कर लेते हैं। जलोढ़ मिट्टी, क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न जरूर आता है, मिट्टी से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। तो जलोढ़ मिट्टी उत्तर का विशाल मैदान, कश्मीरी घाटी, असम घाटी, गुजरात तटीय भाग, यहाँ पर जलोढ़ मृदा या जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी या काली मृदा की बात करें, महाराष्ट्र, गुजरात, पश्चिम बंगाल के मध्यवर्ती, पश्चिम मध्यवर्ती मध्य प्रदेश में, पश्चिम बंगाल पर नहीं है। कहाँ पर है काली मिट्टी? महाराष्ट्र, गुजरात, पश्चिमी मध्यवर्ती मध्य प्रदेश पर। कर्नाटक का उत्तरी भाग, आंध्र प्रदेश का पश्चिमी भाग। लाल मिट्टी की बात करें, छोटा नागपुर का पठार, पूर्वी मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और पूर्वी महाराष्ट्र। लेटेराइट मिट्टी की बात करें, पश्चिमी घाट, नागपुर पठार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, असम, ताजमहल की पहाड़ियाँ। पर्वतीय मृदा हिमाचल, हिमाचल के पर्वतीय क्षेत्र में जो कि कम उपजाऊ होती है, यहाँ की मिट्टी पर्वतीय जो मृदा होती है वह कम उपजाऊ होती है। मरुस्थलीय मृदा राजस्थान, दक्षिण पश्चिम पंजाब और दक्षिण पश्चिम हरियाणा पर पाई जाती है। आई होप आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। अब आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। कार्यकीय रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है? उसमें अधिक जल होना, पौधों को प्रकाश पर्याप्त नहीं मिलता है, मिट्टी में लवण सांद्रण अधिक होती है, मिट्टी कठोर होती है। सभी कमेंट करेंगे। तो कार्यकीय रूप से शुष्क मिट्टी की विशेषता यह है कि मिट्टी में लवण सांद्रता जो होती है वह अधिक हो जाती है। अगला प्रश्न है, हंड्रेड प्रश्न हम यहाँ पर कर रहे हैं, आपके चैप्टर वाइज कर रहे हैं। कोई किसान उर्वरक और कीटनाशकों का अधिक उपयोग करके अपने खेतों में बार-बार धान की फसल उगा रहा है, ऐसा करने से उसके खेत की जो मृदा या मिट्टी है वह केवल धान की फसलों के लिए उपयोगी रहेगी, जुताई के लिए उपयुक्त बन जाएगी, बंजर हो जाएगी या अन्य फसलों के लिए उपजाऊ बन जाएगी। देखिए, बार-बार अगर आप सबसे ज़्यादा कीटनाशक का अधिक उपयोग कर रहे हैं, बार-बार धान की फसल कर रहे हैं, एक ही चीज़ अगर आप एक किसान हैं तो आपको पता होगा कि खेती जो है दो ऋतुओं में होती है और बदल बदल कर की जाती है। एक जो ऐसी खेती जो जिनकी जड़ें मिट्टी के ऊपर हो और एक ऐसी खेती जो मिट्टी के जड़ें क्या है उनकी नीचे तक जाएं। तो ऐसे करने से, बार-बार करने से क्या होगा, खेत या मिट्टी वहाँ की बंजर हो जाएगी। अगला प्रश्न है, किस मृदा में जल धारण क्षमता अधिक होती है? दोमट, बलुई, चिकनी, बारीक बालू। देखिए, जल धारण यानी जल सोखने की या जल को अधिक देर तक रोकने के लिए क्षमता किस मिट्टी में होती है? तो वह साथियों चिकनी मिट्टी की बात करेंगे। जी हाँ, जल को अधिक देर तक रोक पाती है, धारण कर पाती है, वह हमारी चिकनी मिट्टी है। क्योंकि चिकनी मिट्टी के कणों का आकार zero point zero zero two zero से कम होता है और ये भूरे रंग की होती है, जो प्राय नदियों के किनारे देखने को मिलती है। मिट्टी के प्रकार में कणों के व्यास के आधार पर देख सकते हैं। बजरी मिट्टी में कणों का व्यास कितना होता है? Five point zero zero millimetre से अधिक होता है। बारीक बजरी में फाइव पॉइंट जीरो जीरो से दो पॉइंट जीरो जीरो मिलीमीटर तक होता है। मोटी बालू का जो है कणों का व्यास टू पॉइंट जीरो जीरो से zero point two two millimetre तक होता है। और बारीक जो बालू होते हैं उनका जो है व्यास ten point two zero zero से zero point zero two zero millimetre तक होता है। यानी देखिए जो मिट्टी के प्रकार कणों का व्यास ये मिलीमीटर में होता है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। और गाद जो होती है जीरो पॉइंट जीरो टू से लेकर zero point zero zero two millimetre तक होता है। और चिकनी मिट्टी जो होती है, क्ले सोल जो होती है, वो zero point zero zero two millimetre तक होती है, इनका जो व्यास होता है। अगला प्रश्न है, किसमें उद्यान जो है इनमें से किसमें उद्यान कृषि का अध्ययन किया जाता है? बॉटनी, जियोलॉजी, हॉर्टिकल्चर या एनाटॉमी। तो सभी को तो राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सभी को पता है कि किसमें कृषि जो उद्यान है, उद्यान कृषि का अध्ययन किया जाता है तो आपके हॉर्टिकल्चर पर किया जाता है। उद्यान कृषि का अध्ययन हॉर्टिकल्चर या उद्यान विज्ञान में किया जाता है। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के फल, सब्जी, कंदमूल, फराले, फूल, चिकित्सीय पौधे, गराले, बागानी फराले आदि उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न है साथियों, बागवानी के लिए कौन से प्रकार का उर्वरक उपयोगी है? Urea, sodium phosphate, DAP, vermi compost. तो सभी को पता है जब भी बागवानी का नाम आए और इसके प्रकार के उर्वरक अगर पूछा जाता है तो vermi compost best is the best हो जाएगा, बेस्ट ऑप्शन होगा इसके लिए। क्योंकि बागवानी कृषि के अंतर्गत जो हमारे फल, सब्जियां, कंदमूल, आपके फसलें होती हैं, फूल आदि उगाया जाता है। इस किस्म में मदा को, मृदा यानी मिट्टी को बचाने एवं उपजाऊ बनाने के लिए आवश्यक होता है। किसान अधिक से अधिक जैविक खादों का प्रयोग करें। रासायनिक खाद यूरिया, सोडियम फास्फेट, डीएपी का जो है कम से कम उपयोग किया जाए। और किसानों को चाहिए कि वर्मी फार्म कंपोस्ट का अधिक से अधिक प्रयोग करें। वर्मी फार्म केचुए द्वारा तैयार किया जाता है। जैविक खाद, कंपोस्ट खाद को होता है। सब्जी, पौधे, पत्तियां आदि, नीम की खली की खाद, मलमूत्र की खाद, केचुए से तैयार खाद, इन खादों को क्या किया जाता है? जैविक खाद या कंपोस्ट की खाद जो होती है, बेकार सब्जी, पौधे, पत्तियां, इनको सड़ा गला के बनाई जाती है, ये जैविक खाद कहला जाती है। और उर्वरक या रासायनिक खाद urea, ammonium sulphate, super phosphate, DAP हो गया, di ammonium phosphate, zinc sulphate, muriate of potash, तो ये हमारे रासायनिक खाद या उर्वरक कहलाते हैं, रासायनिक उर्वरक।
अगला प्रश्न है, काली मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? खादर मिट्टी, बांगर, कछारी, रेगुर मिट्टी। तो सभी को पता है काली मिट्टी किस नाम से जानी जाती है, रेगुर मिट्टी के नाम से काली मिट्टी जानी जाती है। ठीक है, और इसे कपास, ए, मिट्टी भी कहते हैं। यहाँ पे कपास लिखा हुआ है क्योंकि इसमें कपास की खेती ज़्यादा होती है। और काली मिट्टी मुख्यतः महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश में पाई जाती है। कछारी या जलोढ़ मृदा भारत में सबसे विस्तृत पर है। सभी हमने बताया जलोढ़ मिट्टी 40 से 45 भाग पर है और खादर व बांगर भी इसके रूप हैं। अगला प्रश्न है, पेड़ों की कतारों के बीच फसलें उगाने को क्या कहते हैं? सामाजिक वानिकी, झूम, तोंग्या प्रणाली या कृषि वानिकी कहा जाता है। तो पेड़ों की कतारों के बीच जो फसलें उगाई जाती हैं उनको तोंग्या प्रणाली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेड़ों की कतारों के बीच फसलों को उगाने वाली प्रणाली को लोंग्या प्रणाली। यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है शायद, तोंग्या ना होकर लोंग्या प्रणाली है। अब आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, लोंग्या प्रणाली कहा जाता है। तोंग्या एक बर्मी शब्द है। अब देखिए यहाँ पे आ गया है, कई जगह लोंग्या दिया गया है, कई जगह तोंग्या दिया गया है। इसको चलिए हम कंफर्म कर लेंगे, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दिया जाएगा कि सही शब्द क्या है, क्योंकि बुक में काफ़ी सारे जो हम बुक यहाँ पे चूज करते हैं वो बुक में हम चीज़ें काफ़ी सारे कुछ चीज़ें शब्द ठीक है गलत हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर बात करें इनका अर्थ के बारे में, ये पहाड़ों पर खेती इसके बारे में 1890 में डॉक्टर ब्रांडिस ने बताया था। प्रश्न आ सकता है कि पहाड़ों पर खेती के बारे में किसने बताया था और कब बताया था, तो 1890 में डॉक्टर ब्रांडिस ने बताया था। और यह प्रणाली जो है पहाड़ी इलाकों में की जाती है या लगाई जाती है। जब पेड़ बड़े-बड़े घने हो जाते हैं तो विरल जगह पर फसल उगाई जाती है। और झूम कृषि पेड़ों को काट कर करते हैं, ये जंगली क्षेत्र में की जाती है। अगला प्रश्न है, जायद कृषि ऋतु तक होती है। देखिए जायद फसल के बारे में हमने आपको बताया था कि जायद फसल कब होती है, जून से सितंबर, अप्रैल से जून, अक्टूबर से जनवरी या दिसंबर से फरवरी। देखिए सभी को पता है खरीफ की फसल जून जुलाई में बोई जाती है, अक्टूबर नवंबर में काटी जाती है। रबी की फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काटी जाती है। इसी प्रकार जायद की जो फसलें होती हैं वह साथियों आपके अप्रैल से जून तक होती हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप रबी की फसल देख सकते हैं अक्टूबर नवंबर से मार्च अप्रैल, गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों वाली, आलू। खरीफ की फसल समय जून जुलाई से सितंबर अक्टूबर, फसलें चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, जूट, मूंगफली, अरहर। जायद की फसल मार्च से अप्रैल या जून तक, मार्च अप्रैल से जून तक होता है। मूंग, उड़द, तरबूज, ककड़ी, खीरा, हरी सब्जियां, ये जायद की फसल आती है। तो मूंग उड़द की जो फसल है वह जायद की फसलों में आती है। परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण वन लाइनर क्वेश्चन देख लेते हैं।
हरित या सदाबहार क्रांति का संबंध किससे है? खाद्यान्न उत्पादन से। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ छियासठ या सड़सठ से। विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन कहलाते हैं? नॉर्मन बोरलाग कहलाते हैं। और भारत में हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी हैं। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस पर है? तो गेहूं की फसल पर पड़ा है। श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है। श्वेत क्रांति के जनक कौन है? डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। ऑपरेशन फ्लड का संबंधित किससे है? डेयरी उद्योग से है या दुग्ध उत्पादन से। टू फोर डी क्या है? काफ़ी बार प्रश्न में आपके पूछा गया हो गया इन्वायरमेंट EVS में टू फोर डी दिया रहता है, तो टू फोर डी एक क्या है? खरपतवार नाशी कहलाता है। फलीदार या लेगुमिनस पौधों की जड़ों की गांठों में पाए जाने वाले बैक्टीरिया जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं उन्हें ही राइजोबियम कहा जाता है। जैविक कृषि अपनाने वाला भारत का पहला राज्य सिक्किम है आपका। हरी खाद वाली फसलें सनई, सनेप्पा, ढेंचा, लोबिया, उड़द, मूंग, ज्वार ये सारी आपके हैं। गेहूं की किस्में कल्याण सोना, अर्जुन, सोनालिका, हीरा, पूसा विशेष हैं आपके। सफ़ेद सोना किसे कहते हैं? कपास को कहा जाता है। अल्पांसो किससे संबंधित है? अल्पांसो आम से संबंधित है। बंकी टापरो किससे संबंधित है? केला से संबंधित है। धान की किस्में आपकी जया, पद्मा, पंकज, जमुना, साबरमती, तायुंग, ताइचुंग 65। और धान के खेत में जैव उर्वरक के तौर पर सर्वाधिक उपयुक्त जो जैव उर्वरक होता है वह एजोला होता है। धान के अगर उर्वरक की बात करें एजोला। आइए कृषि उत्पादन में प्रथम स्थान कौन सा जान लेते हैं। गन्ना, आलू, गेहूं में आपका उत्तर प्रदेश है, कपास में गुजरात है, चाय में असम है, कॉफ़ी में कर्नाटक है, जूट में प्रथम स्थान पश्चिम बंगाल का है, भारत की बात कर रहे हैं। रबड़ में और मसाले में केरल आता है, चीनी का कटोरा क्यूबा, विश्व में क्यूबा है और भारत में क्या है आपका उत्तर प्रदेश है। धान का कटोरा छत्तीसगढ़ है, मसालों का बगीचा केरल है, काली मिर्च मसालों का राजा कहलाता है, मसालों की रानी इलायची है। तो मसालों की रानी क्वीन कौन है? इलायची है। और मसालों का जो है राजा की बात करेंगे वह काली मिर्च है। और काला सोना किसे कहते हैं? काली मिर्च को ही कहा जाता है। तो ये रहे दोस्तों आज की क्लास में महत्वपूर्ण कंसेप्ट हैं और सारे कंसेप्ट क्लियर करेंगे हर एक क्वेश्चन को जो आपके टीटी एग्जाम में पूछे जाते हैं या संभावित प्रश्न होंगे। और मैं आपके साथ जायसवाल सर इसी तरह हर एक क्लास करेंगे, हर सब्जेक्ट की तैयारी करेंगे, क्योंकि EVS में आपका थर्टी आप थर्टी का जब तैयारी करते हैं तभी आपका ट्वेंटी फाइव प्लस स्कोर प्राप्त कर पाते हैं। इसी प्रकार वन ट्वेंटी फाइव में हमारी तैयारी वन ट्वेंटी, ए, वन फिफ्टी में से वन ट्वेंटी फाइव प्लस की होनी चाहिए, तभी आपका यहाँ पे selection one hundred one percent sure and pure हो पाएगा। और ये डेफिनेटली होगा। हर एक क्लास ज्वाइन कीजिए, फ्री नोट्स आपको प्रोवाइड हो रही हैं, टेलीग्राम पर ज्वाइन कीजिए और हमारे फेसबुक पेज को लाइक शेयर कीजिए, वहाँ पे भी आपकी क्लासेस चल रही हैं, इंपॉर्टेंट नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पे भी अपलोड किया जाता है, लिंक आपको मिल जाएगा, ज्वाइन कीजिए। मैं आपके साथ जायसवाल सर जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास पर। धन्यवाद सभी का।